नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, इन्फोसिस एक बहुत बड़ी कंपनी है, I T company है, जिसमें अधिकतर I T के बच्चे काम करते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस कंपनी के बारे में सुने भी होंगे। उस कंपनी में काम कर रहे हैं, क्लीनिंग का काम कर रहे हैं कुछ लड़कों ने जब अपने पेमेंट को लेकर के शिकायत की अपने मैनेजर से, तो किस तरीके से उनके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है उसके बारे में एक बड़ा खुलासा करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारे देश में जो साफ सफाई का काम होता है उसे तुच्छ माना जाता है, छोटा माना जाता है, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। वास्तव में जो साफ सफाई का काम करते हैं, क्लीनिंग का काम करते हैं, वो काम मुझे ऐसा लगता है कि सबसे महान कार्यों में से एक कार्य है जिसे कोई करना पसंद नहीं नहीं करता है जल्दी। उस काम को अगर कोई कर रहा है तो ये अपने आप में एक बड़ी बात है, उनकी इज्जत होनी चाहिए, उनकी रिस्पेक्ट होनी चाहिए। लेकिन जो लड़के वहाँ पे कम से कम बारह से पंद्रह लड़के ऐसे थे जो वहाँ काम कर रहे थे, शुरू में तो सिर्फ गेट पास को लेकर के काम कर रहे थे, तो शुरू में दो तीन महीने उनका काम ठीक, बारह हज़ार के आसपास उनकी सैलरी जो बात थी दो तीन महीने उनको मिली भी। दो तीन महीने के बाद उनको ये बताया गया कि आपकी सैलरी बढ़ जाएगी, सी एन कार्ड आने के बाद में आपकी सैलरी तेरह हज़ार सात सौ रुपये प्रति माह हो जाएगी। लेकिन तेरह हज़ार सात सौ ना होकर के उल्टा बारह हज़ार में से भी पाँच सौ, हज़ार, सात सौ, छः सौ कम ही आते थे। डी टी एस एस में के जो मैनेजर पद पे बोल सकते हैं, जो काम कर रहे हैं, जो लड़कों को देख देख रेख कर रहे हैं, उन्होंने आके अचानक मनीष पाटिल और सौरभ मराठे ने जो लड़के काम कर रहे हैं, जिन्होंने आवाज़ उठाया कि मेरा पेमेंट क्यों कम है, क्या वजह क्या है, तो उनको मध्य प्रदेश के जाने के लिए बोल दिया जाता है, एम पी जाने के लिए बोल दिया जाता है। अचानक कोई सूचना दिए बिना अगर किसी को कोई कहीं भेजता है तो इसका क्या अर्थ ये निकाला जाए कि जो पेमेंट बारह हज़ार में यहाँ तय हुई थी उसी पेमेंट में उसको एम पी जाने के लिए बोल रहे हैं, ना कोई पेमेंट बढ़ने की बात हो रही है, और जो बारह हज़ार में तय हुई थी उससे में उल्टा कम मिल रहे हैं, तो क्या वहाँ पे पैसे कम नहीं मिलेंगे, इसका क्या प्रमाण है? दूसरी बात, बिना किसी इंटीमेशन के, बिना कोई सूचना दिए हुए अचानक इस तरीके से पत्र निकालना, जबकि ये सभी जानते हैं कि लड़के स्थानिक है, यहाँ से बाहर जाएंगे नहीं और बारह हज़ार में तो कोई नहीं जाएगा, और इनको जाने को बोल करके नए लड़कों को भर्ती करना है कि एक स्कैम फिर से नए लड़कों के साथ भी करने की तैयारी चल रही है। अब आपको बता दूं कि इन्फोसिस एक फर्स्ट पार्टी है, मान लेते हैं कि जो इस काम को कॉन्ट्रैक्टरशिप में दिया, ये कॉन्ट्रैक्टरशिप मिलता है जे एल एल नाम की एक कंपनी को, और उस कंपनी से हमारी प्रवीण कुमार जी से बात हुई। उन्होंने जब उन, हमने उनसे बताया कि इस तरीके की शिकायत है, लड़कों को परेशान किया जा रहा है, तो उन्होंने इनकार कर दिया कि मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। डी टी एस एस को उन्होंने दिया काम, यानी कि third party D T S D T S S हो गई, सब कॉन्ट्रैक्टर बोल सकते हैं, पेटी भी बोल सकते हैं। तो उनका ऐसा कहना है कि वो जाने, हमको क्या करना है। एक सवाल ये उठता है कि इस तरीके से उनके वेजेस को काट कर देना, उनको हरासमेंट करना, तो इस पे इन्फोसिस क्या रुख ले रही है? क्या अगर वो टेंडर निकालने वाला जो कंपनी है, इन्फोसिस फर्स्ट पार्टी है, उसका काम है इस तरीके के कामों को रोकना। अगर किसी फर्म के साथ में, किसी कंपनी के साथ में किसी का नाम अगर जुड़ता है तो उसके साथ अन्याय ना होना भी उस कंपनी के कर्तव्य होता है, दायित्व होता है कि उस पर उसका ध्यान होना चाहिए। लेकिन इन्फोसिस के कुछ लोगों से हमने बातचीत करने की कोशिश की, हमारी उनसे बातचीत अभी हो नहीं पाई है, लेकिन अगले एपिसोड में हम उनसे बातचीत करेंगे और पूछेंगे कि आखिर वो इस पर क्या एक्शन ले रहे हैं। एक बड़ा प्रश्न अपने आप में ये है। सोनेगांव पुलिस स्टेशन थाना अंतर्गत मिहान और मिहान में ये कंपनी इन्फोसिस। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इस कंपनी में जो लड़के काम कर रहे हैं उनको बोला गया कि आप क्लीनिंग के लिए काम करेंगे, लेकिन जब कंपनी शिफ्टिंग का काम किया जा रहा था तो उनको क्लीनिंग छोड़ के उनको लेबर का काम कराया गया, उनको सामान ढोने को लगाया गया। यानी कि अत्याचार भी करना है, हरासमेंट भी करना है, पेमेंट भी काटना है, और पेमेंट की अगर कोई बात करे, पूछ ले, तो उसको यहाँ से बाहर निकालने की तैयारी भी कर देना, उसकी जगह पर नए लड़के को भर देना और उसके साथ भी आने वाले समय में फिर ऐसा ही करना। क्या अपने आप में इन्फोसिस जैसी कंपनी में अगर ये चीज़ें हो रही हैं तो एक बड़ा प्रश्न निर्माण होता है कि किसी भी गरीब मजदूर का हक कोई भी इस देश में नहीं खा सकता है। खैर, इस संबंधित हम अगली खबर आप तक लेकर आएंगे और इस तरीके से जो गरीब के ऊपर और जो लड़के काम कर रहे हैं इनके ऊपर किसी भी तरह का कोई अत्याचार होगा तो बीसीएन ऐसे अत्याचार के खिलाफ हमेशा डट कर खड़ा है और इनकी आवाज़ बनकर हम आप तक आते रहेंगे। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN news पे। जय हिंद।